नमस्कार दोस्तों, मैं हूं जीतू और मैं आपका हार्दिक स्वागत करता हूं आपके अपने YouTube channel Jitu revolutionary farmer में। तो हरियाणा सरकार जो है एक पशु प्रदर्शनी जो आयोजित कर रही है पशुपालकों के लिए, उनको प्रोत्साहित करने के लिए, पशुपालन को और आगे बढ़ाने के लिए, तो जो 25, 26 और 27 आगामी फरवरी है, वहाँ पर भिवानी ज़िले में इस बार एक पशु प्रदर्शनी जो आयोजित की जा रही है। तो वहाँ पर मूलतः जो देसी गोवंश की तीन नस्लें जिसको हरियाणा सरकार बढ़ावा देती है, एक हरियाणा नस्ल, दूसरी साहिवाल और तीसरी अंबाला, पंचकुला, यमुनानगर की तलहटी में चरने वाली बेलाही नस्ल। तो ये देख सकते हैं साहिवाल नस्ल, गांव है जूही और जिला है भिवानी।
के पास आ जाना।
ठीक है, जूही, जूही के पास आपने क्या आ, आ जाए आ जाए मालिक साहब को मैं आमंत्रित करना चाहूंगा। युवा साथी हैं, नाम है इनका मोनू, तो बताएं, जानकारी दें।
सबसे पहले तो जीतू भाई साहब आपको हाथ जोड़ के राम राम।
Thank you very much, thank you very much,
जितने भी अपने छोटे बड़े भाई हैं वीडियो देख रहे हैं उनको सभी को धन्यवाद, राम राम।
धन्यवाद। राम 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 जी। बताएं, तो बुल काफ़ी अच्छा साहिवाल नस्ल का हमें देखने को मिला है और ये देखें इनके पास काफ़ी अच्छा गोधन साहिवाल नस्ल का है।
भाई साहब गांव
उधर से वीडियो ज़रूर कवर करेंगे। तो इनके ऊपर आपने एक जो अल्फा मेल ब्रीडिंग बुल जो रखा है उस उसके लिए आपने इस सांड का चयन किया है।
हम्म।
तो अच्छा
हाँ जी, एक दो डॉक्टरान भी दिखाया था जी, डॉक्टरान पास कराया था, इसका रिजल्ट भी देखा था पीछे, बढ़िया था जी।
अच्छा
हाँ, इसकी मदर का रिकॉर्ड था जी दूध का उन्नीस किलो का।
अच्छा, उन्नीस किलो का, ठीक है।
हाँ जी, और शांत स्वभाव का जी ये, बिल्कुल कोई भी मतलब बकवास नहीं करता, मैं किसी को कुछ आराम से खुला रहता है, ना इसकी किसी नाथ नूथ की जरूरत है जी बिल्कुल।
तो ये देखें नंदी जो है, ये देखें कोई नाथ की आवश्यकता नहीं, नाथ भी छोड़ें, ये देखें आप कोई छेद भी नहीं है नाथ का।
है।
तो इस तरह से बचपन से ये अभी तक रहा है। तो क्या कुछ इसकी आयु हो चुकी है?
इसकी एज होगी जी छह साल की जी।
अच्छा, छह साल के आसपास, ठीक है ठीक है। एक बार फिर चला करके दिखाएं। तो देखें टेपर्ड जो माथा साहिवाल में देखने को मिलता है, गलकंबल काफी सुंदर और पुट्ठा ऊंचा और हम्प के पास एक पूरी ढलान हमें साहिवाल में जो देखने को मिलती है, और नाभि बिल्कुल एक्यूरेट एक्यूरेट और टेस्टिकल्स सटीक हैं। सुबह का समय है इसलिए थोड़े से सिकोड़े हुए हैं, जैसे जैसे धूप आएगी ये इसको नीचे रिलीज करेगा। टिट्स के बीच में जो स्पेसिंग है वो भी काफ़ी अच्छी है। तो आपने बताया कि शांत स्वभाव जो है वो इसकी प्रमुख इसकी खासियत है।
हाँ, सबसे ज्यादा तो इसकी शांत है जी बिल्कुल बहुत है, क्योंकि इसके अगर खुद का शांत स्वभाव है तो इसके बच्चे भी अच्छे आएंगे।
शांत आएंगे, बिल्कुल खरी बात है।
सबसे मेन तो कारण ये है। फिर इसकी जो मदर का रिकॉर्ड है वो भी अच्छा है जी।
हम्म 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 अच्छा है, ठीक है। तो कहाँ से लेकर के आए थे आप इसे?
ये लेके आया था जी मैं सिरसा से आगे से जी।
अच्छा, सिरसा से आगे से, ठीक है ठीक है।
हाँ, लुधियाना के पास है वो गांव, गांव का तो मेरे नाम याद नहीं कौन सा है वो।
फादर साइड
फादर साइड ये नूर महल वालों का है जी।
अच्छा नूर महल वालों का है। ठीक है ठीक है, ये देखें इनका जो बुल है काफ़ी अच्छा देखने को मिला, प्रभावशाली। किसी भी नस्ल का कर्णधार जो होता है वो उस नस्ल का शुद्ध नंदी या सांड होता है। तो ये देखें, आ जाएं इधर आ जाएं और आपकी जो अच्छी गोधन है उसके बारे में और जानकारी दें। ये देखें जाटी का पेड़ है और इनके लिए एक प्राकृतिक जो व्यवस्था है उसी को बनाने का एक इनका प्रयास है। ये देखें खीप का, माफ़ी चाहूँगा, झुंडों का जो छप्पर है, पूरे हमारी तरफ इसे बोलते हैं, और काफ़ी अच्छा प्राकृतिक ठंडक इसमें होती है। तो इस बार जो सर्दियां गिरी इसमें ये ऐसे ही बैठी रही,
हाँ जी, इसके नीचे बैठी थी जी।
इसके नीचे बैठी रही, और कोई पल्ला वल्ला करने की कोई आवश्यकता नहीं।
हाँ जी। नहीं, पल्ला वल्ला लगा रखे थे जी, एक साइड पल्ला इधर लगा रखा था, एक उधर, लेकिन ये वैसे ज्यादा खुले में रहना पसंद ज्यादा करती है जी।
अच्छा, इतनी सर्दी हो तो
हाँ, कितनी भी सर्दी हो इसके नीचे बैठने की बजाय वहां बाहर जाके बैठना पसंद ज्यादा करते हैं, सर्दियों में भी।
सर्दियों में भी जब ओस पड़ती थी, पाला पड़ता था तब भी भी।
हाँ, ओस पड़ती थी, ओस पड़ती थी तब इसके नीचे आ जाती थी, बरसात होती थी तब आ जाती थी, बाकी वहाँ खुले में बैठना पसंद ज्यादा करती थी।
अच्छा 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 अच्छा। तो ये देखें फूले जो हैं, अब गर्मियां जब आएंगी तो चिड़िया, छोटी छोटी जो नन्ही चिड़िया हैं वो इसके अंदर अपना घोंसला बनाएंगी। भाई बहुत बढ़िया, ठीक है। तो और बताएं, आपकी जो गोधन है दो चार पाँच के बारे में काफ़ी अच्छी आपने जो दूध की रिपोर्ट दी है।
एक ये जो उधर है जी,
हाँ,
खार की बैठ की थी जी, अठारह किलो दूध तोल के लेके आया था जी।
अच्छा अच्छा, चलें उसके पास चलते हैं। नामकरण आपने उसका क्या कर रखा है?
इसका गुलाब नाम है जी।
अच्छा, गुलाब। ये देखें ये जो बछिया है काफी सुंदर साहिवाल नस्ल की ये बछिया।
ये नाम लेने से आ जाती है। आजा ले, गुलाब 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 आजा ले, गुलाब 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 आजा ले, गुलाब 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 आजा ले, गुलाब गुलाब ले, गुलाब गुलाब आजा ले, चरण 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 चरण। ये बच्चे जी चरण, ये गुलाब इसका नाम है, ये नाम लेने पर आ जाती है।
अच्छा, ये बच ये बछिया किसकी है?
ये इसकी बड़ी बाण की है जी।
अच्छा, बड़ी बहन की बेटी है इसकी।
हाँ जी,
क्या नामकरण आपने इसका किया है?
इसका चन्नन नाम है जी।
चंदन।
हाँ, चन्नन चन्नन जी।
अच्छा चंदन, ठीक है, चनन चनन। अरे सुंदर, ये देखें तो ये साहिवाल नस्ल की ये बछिया है। तो इसके बारे में आपने डिटेल जो बताई, खारकी ने क्या कुछ दूध दिया फर्स्ट टाइम उन्हें?
इसका अठारह किलो तोल के लेके आया था जी।
तोल के लेके आए थे, कहाँ से लाए थे आप?
हाँ जी, ये लेके आया था महाजन के पास से।
अच्छा, लूणकर सर महाजन, वहाँ।
हाँ, तकरीबन गाय वहीं से लेके आया हूँ, लूणकरण सर।
अच्छा अच्छा, महाजन अभी आ गई आपके पास, ठीक है।
हाँ,
तो ये देखें बिल्कुल, हाँ
ये थोड़ा आपको देख के है ना गाय है इसलिए वो करती है, नहीं तो ये कौन सी भी गाय है उसी को बोल देते हैं नाम से, वहीं आ जाती है।
अच्छा वहीं आ जाती है, ठीक है। तो 18 लीटर अगर फर्स्ट टाइमर,
मैं तो तकरीबन जितनी गायें लेके आया जी कंडा ले जाता हूँ साथ में, वहां से सोलह किलो से ऊपर ऊपर की गायें दूध तोल के लेके आता हूँ।
हाँ हाँ, तोल के लेके आते हैं तो वो
ये नहीं मेरे को इतनी गाय चाहिए, चाहे मैं दस रखो चाहे पंद्रह रखो बस।
तो आपने बताया कि आपका अनाज का अच्छा विस्तृत कारोबार है, तो मेन वो है ये आप हॉबी के तौर पर, शौक के तौर पर आप इसको रखते हैं।
हम्म हम्म हाँ, शौक के तौर पर जी।
भाई बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया,
कोई आप इनसे व्यापार नहीं करना, ले आके बेचनी ले जानी ऐसे वो जी।
व्यापार नहीं करना। जी जी जी। तो आपने मिल्क रिकॉर्डिंग में यहाँ पर लगाई, कौन कौन सी बछिया या गाय ने कितना कितना दूध तोला वो और बताएंगे।
हाँ जी,
ये देखें
इसने तो ये चल के आई थी, सोलह किलो दूध से ऊपर निकाला था जी। हाँ जी,
इसने, अच्छा यहाँ पर एच एल डी बी में मिल्क रिकॉर्डिंग में लगाई थी आपने, अच्छा और हाँ हाँ,
हाँ जी। एक ये गाय थी, ये उधर से तो उन्नीस किलो दूध तोल के लेके आया था, ये भी इतने दूध पे रह गई थी, साढ़े सोलह सोलह का इतना निकाला था जी।
अच्छा अच्छा,
सत्रह भी था, सोलह आठ सौ था, इतना था कुछ।
सोलह आठ सौ के आसपास, ठीक है।
हाँ।
दो गायों को लगाया था आपने?
हाँ नहीं दो चार गायें लगाई थी जी।
हम्म हम्म।
एक गाय तो रह गई थी पंद्रह किलो दूध पे, बाकी सोलह किलो दूध से ऊपर चल गई थी।
अच्छा अच्छा, चार गायों को लगाया था आपने, ठीक है।
हाँ जी। हाँ चार गाय को।
और किसने रिकॉर्ड दर्ज करवाया? बस बस बस
और तो कौन सी नहीं लगाई जी निवास के अंदर?
बस। अच्छा अच्छा, चार लगाई आपने। एक तो ये लगाई थी फर्स्ट टाइमर बच्चिया, और आप ही आपने बताया कि अभी दांत पूरे नहीं किए हैं इसने, पूरे नहीं किए हैं।
हाँ जी। हाँ जी। अभी भी दान पूरे नहीं करे जी इसने, नहीं करे।
अच्छा,
ये दिखवाएगी तो मैं आपको भी दिखा देता हूँ, रुक।
तो ये देखें अंडर क्वालिटी जो है, ड्राई पीरियड में ज़्यादातर अभी गायें हैं, लेकिन फिर भी काफ़ी अच्छी। ये देखें, अभी फ्रेश काविंग में है कोई?
नहीं फ्रेश काविंग में कोई नहीं है जी।
अच्छा अच्छा, अभी ब्याना शुरू करेंगी, शुरू करेंगी।
हाँ।
ये कितने महीने की गर्भवती है?
ये तो होनी चाहिए जी लगभग चार साढ़े चार पाँच महीने के आसपास।
अच्छा, चार साढ़े चार पाँच।
हाँ क्योंकि सांड रखते हैं ये तो पूरा लिखते नहीं है।
अच्छा अच्छा अच्छा, ठीक है ठीक है। तो आ, इस बार पशु प्रदर्शनी में आप अपने सांड को लेकर के जाएंगे, सांड को लेकर के जाएंगे, ठीक है।
हाँ सांड को लेके जाएंगे।
हरियाणा सरकार की पशु प्रदर्शनी है और आ, वहाँ पर अपने अपने अच्छे पशुधन के साथ ज़्यादा से ज़्यादा पशुपालक पहुँचे, तो उसके लिए सरकार जो है वो प्रयासरत है। और यहाँ पर ये जो पैन है, ये जो छोटा बाड़ा अलग सेपरेट करके बनाया गया है, ये इनके काफ के लिए। तो छोटे बच्चे हैं वो इसमें है, इसमें है।
हाँ जी।
बहुत बढ़िया। तो आपने बताया कि ज़्यादातर तो इधर देखें, ज़्यादातर तो कोई इस तरह का सेल परचेज का आपका काम है नहीं, लेकिन कोई एक दो एक दो जो है वो दे देते हैं किसी को।
नहीं सेल परचेज का काम नहीं जी। हाँ एक दो एक दो सेल करते हैं जी।
हाँ, वो जब जैसी परिस्थितियां होती हैं। तो 37 एकड़ सैंतीस किलो में इन्होंने इस बार सरसों की बिजाई की, तो सैंतीस किलो में तो सरसों आपको धनाढ्य बना देगी।
हाँ जी। ठीक है जी वो तो हाँ।
ठीक है, तो इस बार आपने एक चीज़ बड़ी अच्छी जो अभी वार्तालाप के दौरान बताई कि इस बार सरसों क्योंकि ज़्यादा बीजी गई है, तो इस बार भूसे का जो रेट रहेगा वो हायर साइड में रहेगा।
हम्म। वो तो जी सिरसम वाला रेट न बुला देगा जी।
अच्छा, तूड़े का रेट,
हाँ। तूड़े का रेट सिरसम वाला न बुला देगा। इस टाइम पर भी मंडी में मान के चलो आप तेरह सौ रुपये कुंटल के आसपास तूड़ी चल रही है
तूड़ा चल रहा है, और अभी नया तूड़ा आएगा तभी भी रेट आपको कोई बहुत ज़्यादा सुधरने के चांस हाँ लग नहीं रहे।
गेहूं की। कोई हाँ कम नहीं होगा जी, कोई सुधरने के चांस तो तब होंगे ना जी अगर गेहूं ज्यादा हो तो।
हाँ हम्म हम्म। हाँ हाँ
सब ने रेट के चक्कर में सरसों को बो दिया सर।
हाँ हाँ हाँ।
और वैसे तो हमारे एरिया में सरसों बनती भी ज्यादा है, गेहूं कम बनता है।
अच्छा,
और इस बार तो गेहूं बिल्कुल भी नहीं बो रखा, पूरे गांव में मान के चलो आप लगभग तीस किलो के आसपास गेहूं होगा।
बिल्कुल भी नहीं बो रखा। अच्छा।
ऊपरला सिरा है जी तीस किलो का।
अच्छा।
हाँ किसी ने आध किलो बो रखे हैं, किसी ने किलो बो रखे हैं।
अच्छा, तो चुनौतियां काफ़ी हैं आने वाले समय में पशुपालकों के लिए खासी दिक्कत हो सकती है।
हाँ ये
इसीलिए कहा जाता है कि जो बैलेंस्ड किसी भी चीज़ का जब बैलेंस है, जब वो बिगड़ता है तो कहीं ना कहीं उसमें दिक्कतें आती हैं। तो ये जो गोधन है तकरीबन इनकी जो फीड मैनेजमेंट है उसके बारे में दो शब्द जरूर बताएं। आपने कहा कि एक पाली की व्यवस्था है जो कि इनको चरा करके लेकर के आता है।
हाँ ये जी चढ़ने के बाद वैसे जंगल में चल जाएंगी, जोड़ लगता है बनी गोचर भूमि, वो वहाँ पे बैठी रहती है।
अच्छा। अच्छा। अच्छा।
अभी तो चढ़ने के लिए वहाँ पर घास नहीं है, और जिस सामन भादवा आता है उस टाइम पर फुल छिक्के रह जाता है, वहाँ ही तालाब है, इनको बंदा चलाने के लिए ले जाता है, छिक्के आती हैं और तब ये बहुत खुश रहती हैं जी।
अच्छा अच्छा। अच्छा। ले जाता है। अच्छा, तब ये काफ़ी खुश रहते हैं। लेकिन आपने यहाँ पर भी इनके हरे चारे की जो व्यवस्था है जई के तौर पर, जई के तौर पर बहुत अच्छी है।
हाँ ये जई जई वो रखी है जी एक किला,
वरकम गोबर का एक संसाधन आपके पास होता है, तो इसका आप क्या प्रयोग करते हैं?
इसको अपने खेतों में डाल देते हैं।
अच्छा, ठीक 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 ठीक, हाँ हाँ हाँ,
हाँ अब बंदे आएंगे पाँच सात तारीख के आसपास, उस टाइम पर इनको पूरा उठवा के सिस्टम करने के बाद पूरा खेतों में डाल देंगे।
अच्छा, फिर खेतों में आप इसको डाल देंगे।
हाँ
ठीक है, बहुत बढ़िया। बस तो बस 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 बस।
नहीं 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 वैसे जी है,
तो ये देखें काफ़ी अच्छा साहिवाल का इनका हर्ड है और अल्फा मेल या जो ब्रीडिंग बुल रखा है वो वहाँ पर है। और ये देखें उसके ऊपर ही रस्सा डाला हुआ है।
देखो उसको बुला लेना जी, आ जाएंगे। चंदन आजा ले, चंदन चंदन देखो आजा ले, आजा
जी बुलाएं बुलाएं। हमारे पास आज ज़्यादा विकल्प नहीं है, आप इस चीज़ को समझने का प्रयास करें।
आजा ले।
गोधन के साथ कृषि और ऋषि परंपरा के साथ जुड़ने के लिए अति अति आवश्यकता है। वो आप देखें कि आप कौन सी नस्लों का चयन करते हैं, कौन सी नस्लें जो हैं वो आपके क्षेत्र के अनुसार सटीक हैं। हरियाणा प्रदेश तीन नस्लों को, हरियाणा की मूल नस्ल हरियाणा गोधन, दूसरी साहिवाल और तीसरी बेलाही, इनको एचएलडीबी की मिल्क रिकॉर्डिंग्स में भी लगाती है और यहाँ पर ज़्यादा से ज़्यादा इन तीन नस्लों को ज़्यादा बढ़ावा देती है जब कभी भी राज्य स्तरीय पशु प्रदर्शनियाँ लगती हैं तो। तो अन्य सरकारों के लिए ये एक अनुकरणीय मॉडल है कि इस तरह के ज़्यादा से ज़्यादा अगर आप प्रतियोगिताएं लगाते हैं तो किसानों में एक अच्छा रुझान गोधन के प्रति, पशुधन के प्रति देखने को मिलता है। तो इतना अच्छा गोधन दिखाने के लिए
वैसे तो एक बुल और दिखाता हूँ आपको, पहले भी देखा था जिसमें वीडियो में कवर किया था, जो बैठता है अंदर, हाँ Murrah का।
कौन सा? अच्छा, Murrah का। अच्छा अच्छा अच्छा, ठीक है, दिखाएं, चलें।
पहले वो जैकी पिटबुल का कुत्ता था उसके ऊपर,
जी जी जी, बिल्कुल था, उसको भी लेके जाएंगे।
नहीं उसको तो नहीं लेके जाएंगे, वो तो तैयारी पर तो है नहीं, लग रहा है
अच्छा अच्छा अच्छा, तो देखें बालू रेत के इनके पास अच्छे कच्चे ठाण हैं, कुदरती गद्दे हैं। तो पिछली बार आपके पास एक पिटबुल कुत्ता हुआ करता था।
पिटबुल का कुत्ता, हाँ
फादर साहब नमस्कार। तो पिछली बार एक पिटबुल हुआ करता था, अभी आपने जर्मन शेफर्ड रखने शुरू कर दिए, वो कहाँ दे दिया?
वो मम्मा ले गया जी।
अच्छा, मामा ले गए। ठीक है, ये देखें Murrah नस्ल का एक इनके पास सांड भी है। ठीक है, चला करके दिखाएं, खड़ा ना रखें। ये देखें भाई, बहुत बढ़िया। तो सांड पालना कोई हंसी खेल नहीं है, काफी मेहनत।
बैठा ले, बैठा बैठा ले, बैठ बैठ बैठ,
ये देखें बैठने का इशारा करते ही ए, ये बैठ गया भाई।
चल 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 चलो।
चल जिमी चल।
अरे भाई बहुत बढ़िया, ठीक है।
चल सो जा।
ये तो देखें जो जीव प्रेमी होता है
सो जा सो जा सो जा। सो जा सो जा। सो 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 जा सो जा।
तो उनको जीवों के साथ एक अलग अनुभूति होती है।
बैठ जिमी।
तो ये देखें Murrah नस्ल का ये सांड है और जर्मन शेफर्ड नस्ल की है इनकी
बैठ जा। जिमी ऊपर बैठ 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 जा बैठ जा।
आ, कुतिया है।
बैठ होती है बैठ
और फिर भी देखें एक जो इन दोनों के बीच में एक पारस्परिक जो संबंध और प्रेम जो देखने को मिल रहा है वो अति सराहनीय।
बैठ
अरे भाई बहुत बढ़िया।
बैठ जिमी।
तो अक्सर ऐसा माना जाता है कि आ, जो भैंस वंश होती है वो इतनी ज़्यादा बुद्धिजीवी नहीं होती है, लेकिन यहाँ पर देखें सांड को कहा गया कि लेट जा, तो ये देखें लेट गया भाई, बहुत बढ़िया। लो खड़ा करें
चल खड़ा खड़ा आजा ले आजा आजा खड़ा खड़ा।
भाई, बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया। तो जीवन में बुजुर्ग हो जाए तो कभी बेचना मत इसे।
नहीं इसको तो इसको भी शौक के लिए लेके आए थे।
हाँ ये तो एक अच्छा शौक के लिए लेकर के आए थे।
हाँ इसकी मदर का भी अच्छा रिकॉर्ड है।
जी जी,
हाँ ये झाड़ली के पास था इसकी मदर का पच्चीस किलो का रिकॉर्ड है जी।
अच्छा 25 किलो का रिकॉर्ड है।
हाँ जी।
अच्छा बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया।
चल हट।
तो अच्छी तैयारी पर है, हालांकि थोड़ा सा सींग का नुकसान है, अन्यथा बुल को आप कंपटीशन आराम से फाइट करवा सकते हैं।
कंपटीशन में तो जी बड़ा हो रहा है ये अड़बा दिखने लग जाए जी ये लड़ाया को नहीं है लेकिन पहले इसने सर्टिफिकेट लगा रखा है जी।
हाँ हाँ अच्छा अच्छा, सर्टिफिकेट जीत रखे हैं, बहुत बढ़िया।
हाँ ये
तो आपके पास अच्छी Murrah पशुधन भी हुआ करती थी, हालांकि थोड़ा समय का अभाव आपके पास रहता है क्योंकि अनाज का आपका व्यापार।
अभी भी एक है जी हाइट बहुत ज़्यादा है।
अच्छा अच्छा
हाँ बाईस किलो तेईस किलो दूध की है जी रिकॉर्ड करवा रखा है चल डीवी में।
अच्छा, वो भैंस, अच्छा अच्छा, चलो बहुत बढ़िया है, बहुत बढ़िया।
हाँ जी
तो अंत में मैं आपके संपर्क सूत्र जरूर जानना चाहूंगा, कोई आपसे किसी चीज के लिए संपर्क करना चाहे तो।
हाइट बहुत ज़्यादा है।
जी
अठानवे एक सौ छब्बीस सतहत्तर सात सौ छः जी।
अट्ठानवे एक सौ छब्बीस सतहत्तर सात सौ छः, तो ये इनके संपर्क सूत्र हैं और ये इनका, ये देखें
सतहत्तर सात सौ छः सात सौ छः। आड़ना बंदा ये ले जाता।
बहुत बढ़िया। तो इतना अच्छा पशुधन दिखाने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद आपका।
ठीक है।
और एक चीज़ और मैं यहाँ पर पुरजोर बताना चाहूँगा, जब यहाँ से लंबा सफ़र तय करके और विजयवाड़ा में राजीव सरपंच जी के पास पहुँचे आंध्र प्रदेश में, तो वहाँ पर सबसे पहला जो भैंस उन्होंने नाम लिया था कि ये जूही से लेकर के आए थे मोनू भाई के पास से, तो वो आपकी थी।
हाँ भाई साहब हाँ मेरी उसने
तो उसके बारे में बताएं, आपने बताया कि फर्स्ट टाइमर ने ही काफ़ी अच्छा दूध निकाला था उसने।
हाँ उसका फर्स्ट टाइम का जी अठारह किलो दूध से ऊपर एच एल डी में रिकॉर्ड करवा रखा था।
अच्छा, फर्स्ट टाइमर का, अच्छा,
हाँ फर्स्ट टाइमर का। और उसने पाछे बाद में दूध और भी फालतू बना दिया था।
हम्म हम्म,
आपने वीडियो बनाई कहीं तो कमेंट ये भी आया था कि नाम लिया करें झूठ बोल दी है न्यू कर दी है उसके पाछे वो दूध तोल के ले गया था मेरे कंत जी।
हाँ हाँ, अच्छा अच्छा।
हाँ चौबीस किलो से ऊपर तोल के ले गए थे।
तो राजीव राजीव सरपंच हमेशा दूध तोल के लेके जाते हैं, बिल्कुल उनका सुस्पष्ट सिद्धांत है।
हाँ दूध तोल के लेके जाते हैं। हाँ और
तो ये जो बुल आपने बताया, इसके बारे में आपने बड़ी अच्छी जानकारी दी, बताएं।
इस बुल का भी जी के नाम है अपने एरिया में लगभग बीस पच्चीस किलोमीटर में गए किसी ने भी नाम पूछ लियो बाहर तो भैंस होके होना जी।
हाँ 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 हाँ, अच्छा
इसके जितने काफ अच्छे आते हैं ना जी एक बुल का रिजल्ट नहीं है। ये मैं नहीं बता रहा सभी को पता है क्योंकि लगभग डेली तीन चार भैंस आती है।
अच्छा अच्छा, तो
हाँ साल में चार सौ भैंस से ऊपर ऊपर आती है।
अच्छा, गाभिन होने के लिए। तो आपने बताया कि 25 किलोमीटर राजस्थान में कौन सी जगह का नाम लिया?
पच्चीस किलो इधर ये भिवानी से देवसर के पास इधर बड़दू डिगावा।
हाँ हाँ, वहां तक की भैंसें आती हैं।
हाँ हाँ जी।
अच्छा, उन्होंने फिर क्या कुछ इस तरह का रिजल्ट देखा इस बुल का?
इसके रिजल्ट इसकी काटड़ी प्रदर्शनी में जाएंगी जी।
अच्छा।
हाँ डेढ़ डेढ़ साल की काटड़ी इसी है, तीन तीन साल की काटड़ी, बहुत लंबी ऊंची हाइट की जी।
अच्छा।
मेरे गाँव में भी इसका कई काफ है जी जो कत्ती एकदम बढ़िया, बहुत टॉप क्वालिटी का जी।
हम्म हम्म हम्म। तो अगली बार पूरा समय निकाल करके आएंगे और पूरे गांव की विजिट करके और फिर इसकी किस तरह की प्रोजेनी गांव में आ रही है वो आपको दिखाने का प्रयास करेंगे।
हाँ वो दिखाऊंगा जी आपको अब की बार।
और आपने सुस्पष्ट बताया है कि एक हज़ार रुपये आप मीटिंग चार्ज लेते हैं।
हाँ जी हाँ जी।
हालांकि धनाढ्य हैं, समृद्ध हैं, इनकी आपको कमाई खाने की आवश्यकता नहीं है, लेकिन फिर भी एक आपने नॉमिनल फीस जो कर रखी है कि हाँ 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 बस बस।
नहीं जी। देखो शौक है जी, इसकी कमाई तो कोई मतलब को नहीं, गाय है आप ही गायन वो बुल है, सेवा करा हाँ उन चरावा अपने कोई व्यापार तो गाय का लेन देन को ना कुछ भी, लेकिन शौक खातर रख रखे गाय का देसी घी जरूर दो जी करके।
हम्म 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 हाँ हाँ ठीक है, ठीक, बहुत बहुत बढ़िया।
हाँ
अच्छा, वो ठीक है, वो बताएं वो किस रेट पे?
हजार रुपये किलो।
हज़ार रुपये किलो।
हाँ जी।
अच्छा अच्छा।
जंगल में चर के आऊँ है, खुलो खा है सब देसी खानू खावा, हाँ, कोई वो नहीं खड़ बिंदोड़ा कुछ नहीं, स्पेशल देसी अपना लेके आके करिए बना के उसको और वो बना के खुआ जी।
हाँ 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 हाँ। अच्छा अच्छा। अच्छा, बहुत बढ़िया। एक बार इसके बारे में और बताएं। ये देखें, एक और इनकी अच्छी झोटी है, उसके बारे में और जानकारी दें, बताएं। पास चले जाएं और बताएं जी।
इसका जी बाईस किलो का रिकॉर्ड है जी एच एल डी का।
अच्छा, बाईस किलो का।
हाँ जी।
अच्छा, हाँ हाँ।
और इसकी मदर का है जी तेईस किलो सात सौ ग्राम।
अच्छा, हाँ हाँ।
हाँ भिवानी एच एल डी भी उसमें हॉस्पिटल में जी।
तो आपने बताया कि खरना बड़ा अच्छा स्ट्रॉन्ग खरना है।
हाँ अच्छा जी।
हाँ हाँ
इसकी माँ मेरे साथ लगा करती थी निवास में जी, और ये मैंने छोटी देख रखी थी तब से मैं इसका लेने का इच्छुक था जी।
हाँ हाँ। अच्छा, फिर आपने ले ली।
हाँ फिर अब की बार ये लिया आया, पिछली बार भी ये मेरे पास आई हुई थी और एच एल डी में लगी थी।
हाँ हाँ। अच्छा, तो वो उस समय कितना दूध निकाला?
हाँ उस समय इसने निकाला था बीस किलो से ऊपर, क्योंकि दूसरी जगह से आई चल के और आते ही यहाँ पे एच एल डी
अच्छा, बीस। हाँ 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 हाँ। और घर पर आपने बताया कि कितना दूध देती है तकरीबन?
इसका बाईस किलो का तो एच एल डी में रिकॉर्ड है, घर पे तो देती है जी वैसे बाईस और तेईस किलो के बीच में।
अच्छा, हाँ हाँ।
हाँ क्योंकि दूसरी जगह पे जाता है पशु तो जी एक किलो दूध कम कर देता है वैसे ही।
अच्छा, बाईस तेईस के आसपास कर देता है, कर देता है। तो आपने बताया कि पिछला एक जो थल है नीचे से थोड़ा सा कलम करवा रखा है, लेकिन फिर भी बाईस, साढ़े बाईस, तेईस के आसपास दूध।
हाँ कलम करवा रखा है फिर भी दूध, हाँ बाईस किलो, आध किलो उसमें कम है जी दूध।
अच्छा, ये देखें,
हाँ इसकी बजाय ये बाखड़ी हो जाती है तो इसमें आध किलो दूध कम कर देती है।
ये देखें नीचे जो थन है वो कलम मतलब थोड़ा सा काट रखा है, इसलिए इस थन में आधा किलो दूध भले ही कम है।
हाँ ये थोड़ी कलम हो रहा है जी थोड़ा कट रखा है।
अभी कितने महीने की गाभिन है?
अभी तो ये क्या दिन होगी जी, कम से कम दो ढाई महीने की।
दो ढाई, इसी से है, इसी से है भाई, बहुत बढ़िया।
हाँ इसी सांड से जी,
तो ये इनके पशुधन की,
क्योंकि इसके काफ है ना जी पूरी हाइट के बनते हैं, और खार की कटिया इसकी है ना जी, जो ये पूरा खाना देखता रहा हूँ, खार की कटिया सोलह किलो दूध से ऊपर ऊपर एक साधारण किसान है उसके घर पे निकाल रही है।
हाँ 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 हाँ। अच्छा
हाँ बिल्कुल जमींदार है, उसको कोई इस चीज से नहीं मतलब।
भाई, बहुत बढ़िया। तो ये
तो अच्छी सेवा करेंगे तो मैं भी सोच रहा हूँ इसकी खार की कटिया कोई अच्छे रिकॉर्ड की तैयार करूंगा।
अच्छे रिकॉर्ड की तैयार करेंगे। तो ये देखें, अच्छा पशुधन जूही के पास गांव है आजाद नगर, वहां पर देखने को मिला।
आजाद नगर।
एक भैंस और एक बुल ही है और एक ही कटिया। और अभी जो ज़्यादातर इनके पास पशुधन में गोधन ही है साहिवाल नस्ल की और एक उनका ब्रीडिंग बुल। तो इस बार कंपटीशन में पूरे तैयारी के साथ जाएंगे।
हाँ जी, तैयारी के साथ।
बाय, बहुत बढ़िया, thank you very much.
Thank you.